तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही सिंपल और इजी बनने वाली मचली यानिकी फिश पैन फ्राइ हम कर रहे हैं बहुत ही सिंपल मसालों के साथ तो मैंने यहां सारा स्किन मैंने निकाल दिया है इस तरह से आप देख लें मैंने सारे जितनी भी मच्छी के जो स्किन है व अब सारे मसाले हम यहां पर मिक्स कर लेंगी क्योंकि हमें थोड़ा से मारिनेशन करना है अपनी मचली को फ्राइब करने के लिए तो एक चोड़ा चमच हम डाल रहे हैं यहां पर हल्दी मिर्च हम डाल रहे हैं 1 से 1.5 चमच आप आप जट्ता चपड़ा कहते है उससे आप ले ले अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला तो मैंने गरम मसाला को फ्रेशली यहां पर में डाली कर लिया है चोटा चम्मच के पाली मिर्ष यूच अब चोटी दाल चीनी अब इसमें हम डाल देंगे अपने गरँ मसाला नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें 2 स्पून भर का अद्रग लसन का पेस्ट तो बहुत सिंपल मसालों के सेहत में आपको ये फिश पैन फ्राइ दिखा रही हूँ एक चमज भरका हम डालेंगे इसमें कॉर्ण फ्लोर अधा नीम्बू का रस अगर आप चाट का मसाला भी डाल सकते हैं इस तरह से हम आधा नीम्बू का रस इस तरह से ले लेगे तो हमारे जितने भी मसाले मुझे डालने थे मैंने यहां पर डाल दिया है अब चलिए इसको हम मिक्स कर लेते हैं हलके हलके हातों से अच्छे से इसको मिक्स अप करेंगे प्रेंस मुझे कमें सेक्षिन में जरूर लिखें कि आपको यह फिश पैन फ्राई कैसा लगा बहुत सिंपल मसालों के साथ मैं इसको प्रिपेर कर रही हूँ अब अपने घर में जरूर ट्राई कर रहे हैं तो अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किय है तो हिट सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जितने भी मेरे कुकिंग नोटिफिकेशन से वह आप तक जरूर पहुंचे तो हम मिक्स कर लेंगे ताकि जितने भी मसाले हैं वह अच्छे से मचली में कोट हो जाए अब हम इसको ढाक कर आ अब हम इसमें डालेंगे ओल शालो एकदम शालो फ्राइब करेंगे हम मचली में जादा हम डीप भरका नहीं करेंगे तो हमने यहां पर एक बड़े चमच एक सब्सक्राइब यहां पर डाल दिया है ओल इस तरह से तेल को हम गरम होने देंगे तो तेल हमारा यहां पर गरम हो गया है अब हम धीरे धीरे करके जो पीसेस हमने मैरनेट किये थे वह हम इसमें डाल देंगे इस तरह से आप मुझे कमन सेक्शन में जरूर सिंपल आपको यह फिश पैन फ्राइब कैसा लगा मैंने आपको यहां पर बहुत ही बेसिक मसाले जो बहुत ही एजीली हर घर में मिल जाते है उस इससाफसे मैं इसको आपको दिखा रही हूँ इस तरह से हम इसको पैन प्राइब करेंग तो पांच मिट के लिए हम इसको हलका हलका करके एकदम शैलो फ्राई गोल्डेन कलर में हम इसको कर देंगे इस तरह से आप तेल इस साइड लगा लें तो जो मचली है वह हमारी यहां पर अच्छे से प्राई हो रही है जब देख सकते हैं साइड में इकवली यहां पर हलके से गोल्डेन कलर में हो जागा यानि कि जो तेल है वह खुछ से मचली को छोड़ देगा तब आपको इसको टर्न करना है फर्स टर्न हम ले रहे हैं इस त जाएगी अब देख सकते मेरे कितने घीरे से को टर्न किया है इस तरह से आपको सारे मचलिया है और अगर आपको और भी सिंपल रस्पी देखनी है तो मुझे लाइक करें और मेरे चाय को सब्सक्राइब करें तो यहां पर मैंने फर्स टेन ले लिया है अब 5 मिनिट और मैं इसको इसी तरह से शालो फ्राइ करूंगी बहुत ही जल्दी हमारी जो मचलिया है वो बन के रेडी हो गई है तो मीडियम फ्लेम पर हम इसको फ्राइब करेंगे शालो फ्राइब जादा इसको आपको हाई फ्लेम पर नहीं करना है एक बार जब तेल अच्छे से गरम हो तो फ्रेंस हमारा यहां पर जो फिश पैन फ्राइब है वो बन के एक दम रेडी हो चुका है आप देख सकते हैं तू सैट्स इक्वली मैंने इसको फ्राइ कर दिया है इस तरह से तव गोल्डन फ्राइब हो चुका है और थोड़ा सा हलका सा उपर की तरफ क्रिस्पीनेस भ वह क्रिस्पी भी हो जाएंगे और अंदर सौफ भी रहेंगे तो फ्रेंस हमारा यहां पर फिश पैन फ्राइब रेडी हो गया है इसको आप गर्मा गरम अपने फैमिली अपने फ्रेंस के साथ एंजॉय करें अपने महमानों के खिलाएं खाएं और खुश रहें थैंक्स प